हेलो फ्रेंड्स, Madhu's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके साथ मोटी हरी मिर्ची की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, चटपटी, मज़ेदार सी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। Rajasthan की यह फेमस रेसिपी है, बहुत ही जल्दी बन जाता है। इसे बनाने के लिए पहले मिर्ची को धो लें, इसके बाद कॉटन के कपड़े से पोंछ करके मिर्ची को बीज से काट लेंगे, इसका बीज निकाल देंगे। दो मीडियम साइज़ का मैंने मैश किया हुआ आलू लिया है, इसमें एक मीडियम साइज़ का बारीक कटा प्याज डालेंगे, आधा चम्मच चाट मसाला, आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच इसमें मैं लाल मिर्च डाल रही हूँ। अगर आपको तीखा पसंद नहीं है तो बिना मिर्च का भी बना सकते हैं। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल के मिक्स करेंगे। इसके बाद इस स्टफिंग को मिर्च में भरेंगे। आधा कप मैंने बेसन लिया है, इसमें आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच अजवाइन, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके एक बैटर तैयार करेंगे। बैटर बहुत ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए। इसमें मिर्ची को अच्छी तरह से डीप कर लें। इसके बाद इसे गरम तेल में डालेंगे। इससे पहले मैंने आपके साथ bharva Lal mirchi की रेसिपी शेयर की थी। दूसरा मैंने बिना भरे हुए काट करके मिर्ची का Achar बनाया था। आप सबने इस वीडियो को बहुत ज़्यादा पसंद किया, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप चाहें तो देख सकते हैं। तो ये हमारा मिर्ची अच्छी तरह से तल गया है, इसे निकाल लेंगे। ऊपर से क्रिस्पी है, अंदर से सॉफ्ट है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है। इसे आप खट्टी मीठी चटनी या चाय के साथ खा सकते हैं। ये हमारा Rajasthan का फेमस mirchi bada बन के तैयार है। मुझे उम्मीद है आप सबको हमारी रेसिपी ज़रूर अच्छी लगी होगी। नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।